तो स्पॉन होती ही मैं सबसे पहले वूड कलेट करता हूँ नाओ गाईज मेरे पास इनफ लकडिया जमा हो जाती है जल्दी से मैं उनका क्राफ्टिंग टेबल बनाता हूँ उनसे जल्दी से टूल्स को बनाता हूँ तो गाईज मैं अपने वल्ड के सबसे पहले कच्छु ऐसे मिलता हूँ एन उसे बाइबल के जल्दी से निकल जाता हूँ तो गाईज पासी में मुझे यहां स्टोन्स भी मिल जाते हैं तो मैं जल्दी से उनस स्टोन्स को तोड़ना लगता हूँ पिकेक्स तूटने के बाद मैं जल्दी से अपने टूज को स्टोन में अपग्रेड कर लेता हूँ एन गाईज जैसे ही मैं यहां से निकलता हूँ मुझे अपनी पहली शिप दिख जाती है एन उसे देखके मैं बहुत खुश होता हूँ क्योंकि नाइट सर्वाइब करने के लिए यह मुझे बहुत हेल्पफुल होने वाली थी देन गाईज ऐसे ही चलते चलते मुझे एक केव मिल जाती है जासे मैं जल्दी से थोड़ा सा कोल इकटा कर लेता हूँ देन गाईज मुझे लखकी लिए यहाँ पर दो शिप्स भी मिल जाती है देन उनको मारने के बाद मैं जल्दी से अपना बेट बना लेता हूँ इस तरीके से मैं अपना हाड कोर का पहला दिन सर्वाइब कर लेता हूँ लिए अबस्ट्राइब कर लेता हूँ